हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग देखेंगे प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप 2022-23 का फॉर्म आप किस तरीके से भर सकते हैं। देखिए, ई कल्याण, झारखंड ई कल्याण में आप लोगों को ऑनलाइन कराना पड़ेगा, लेकिन ऑनलाइन से पहले आप लोगों को स्कूल से इस तरीके से एक फॉर्म मिलेगा, इसको भरना है, उसके बाद स्कूल में जमा कर देना है, या फिर आप कंप्यूटर सेंटर में भी जाकर करा सकते हैं, लेकिन स्कूल में अगर आप लोगों का जमा हो रहा है तो स्कूल में ही कर दीजिएगा, अच्छा रहेगा। प्री मैट्रिक यानी कि 10 क्लास से नीचे वाले छात्रों के लिए ये फॉर्म है। क्लास 1 से लेकर क्लास 5 तक 1100 रुपये मिलेगा, क्लास 6 से क्लास 8 तक 1700 रुपये मिलेगा, और 9 10 का अलग रहता है, ठीक है, थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा 1700 से। तो इस तरीके से है फॉर्म। फॉर्म का जो फॉर्मेट है वो अलग हो सकता है, बट बेसिकली जो यहाँ पर इंफॉर्मेशन मांगा जाएगा वो सेम है। तो चलिए मैं यहाँ पर आप लोगों को बताऊंगा क्या क्या इंफॉर्मेशन है और किस तरीके से आप इसको फिल कीजिएगा। ये फॉर्म आपको स्कूल से मिलेगा, स्कूल से ले लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए, स्टूडेंट्स नेम सबसे पहले यहाँ पर students name according to Aadhaar, Aadhaar में जैसा आपका नाम है सेम यहाँ पर लिख देना है, ठीक है, इंग्लिश में लिखना है। फिर देखिए स्टूडेंट्स आधार नंबर, नीचे आधार नंबर को यहाँ पर भर देना है। फिर स्टूडेंट्स जेंडर, यहाँ पर मेल या फीमेल उसको यहाँ पर भरना है। फिर नीचे देखिए students date of birth according to Aadhaar, student का डेट ऑफ बर्थ आधार के अनुसार यहाँ पर भरना है। फिर देखिए फादर्स नेम यहाँ पर भरना है, मदर्स नेम यहाँ पर भरना है। फिर यहाँ पर देखिए 7 नंबर में गार्जियन नेम लिखना है, तो यहाँ पर अपना गार्जियन का नाम लिख देना है। अब फिर देखिए नेक्स्ट 8 नंबर में कैटेगरी, आपको यहाँ पर S C S T O B C क्या है यहाँ पर मेंशन करना पड़ेगा। फिर देखिए क्लास रोल नंबर, यहाँ पर आपको अपना क्लास रोल नंबर लिखना है। फिर देखिए नेक्स्ट 10 नंबर में हॉस्टलर डे स्कॉलर, इसको अपने स्कूल के टीचर से यहाँ पर पूछकर भर लीजिएगा। फिर देखिए 11 नंबर में डेट ऑफ एडमिशन, आपका एडमिशन स्कूल में कब हुआ था उसको यहाँ पर मेंशन करना है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट मोबाइल नंबर, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। स्टूडेंट्स बैंक डिटेल, देखिए नीचे यहाँ पर येस नो का भी कुछ है, वो आप अपने स्कूल के टीचर से पूछ लीजिएगा। फिर देखिए डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर आपका बैंक किस ज़िले में है उसको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। यहाँ पर बैंक डिटेल नीचे देना है, तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट लिखा हुआ है, बैंक जो ब्रांच आपका है वो किस ज़िले में है। फिर देखिए नेम यहाँ पर बताना है, बैंक नेम, आपका बैंक का नाम यहाँ पर लिखना है। फिर बैंक ब्रांच, यहाँ पर ब्रांच का नाम लिखना है, ठीक है, बैंक का ब्रांच का नाम लिखना है। फिर देखिए नीचे 18 नंबर में student Aadhaar link bank account number, यहाँ पर आपको वैसा अकाउंट नंबर देना है जो आपका आधार के साथ लिंक्ड है, यहाँ पर अकाउंट नंबर लिखना है। फिर देखिए 9 नंबर में Mother father guardian bank detail if student bank account not available. अगर अगर स्टूडेंट का मानकर चलिए कोई एक क्लास में है उसका अकाउंट नहीं खुला है, फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूँ, पहला क्लास में है और उसका बैंक अकाउंट नहीं खुला है, तो वह अपने पेरेंट्स का अकाउंट नंबर दे सकता है यहाँ पर, ठीक है। तो पेरेंट्स का अकाउंट लिखना है। अगर आपके पास है तो आप ऊपर वाला में लिखिएगा, आपका अकाउंट नहीं है तो नीचे वाला में लिखना है, ठीक है। दोनों में नहीं भरना है, दोनों में से सिर्फ एक में भरना है। अब देखते हैं बीस number, mother father guardian name, तो यहाँ पर मम्मी या पापा कोई भी एक का नाम लिख देना है। फिर देखिए यहाँ पर बैंक डिस्ट्रिक्ट, तो यहाँ पर फिर से वही बताना है कि आपका जो बैंक है किस ज़िले में है। उसके बाद बैंक नेम, यहाँ पर बैंक नेम, उसके बाद ब्रांच नेम, यहाँ पर ब्रांच नेम करना है। यहाँ पर ध्यान दीजिए ये जो तीन है ये इक्कीस बाईस तेईस, ठीक है, ये पेरेंट्स का बैंक का डिटेल पूछा जा रहा है। अगर यहाँ पर पेरेंट्स का लिखिएगा तो इसको भरना पड़ेगा कि पेरेंट्स का जो बैंक है वो किस डिस्ट्रिक्ट में है, उसका नाम क्या है और उसका ब्रांच क्या है। फिर देखिए नेक्स्ट यहाँ पर मदर फादर का या फिर गार्जियन का आधार लिंक्ड बैंक अकाउंट, वैसा अकाउंट नंबर यहाँ पर देना है जो पेरेंट्स के आधार से लिंक्ड हो, ठीक है। और नीचे यहाँ पर पेरेंट्स या फिर स्टूडेंट का साइन लगेगा। पेरेंट्स का अगर अकाउंट नंबर दिया हुआ है तो पेरेंट्स का साइन, स्टूडेंट का अकाउंट नंबर दिया हुआ है तो स्टूडेंट का साइन यहाँ पर लगेगा और आपको इसे स्कूल में जमा कर देना है। उसके बाद ऑनलाइन होगा, फिर आपको स्कॉलरशिप दिया जाएगा। I hope सब समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और कितने लोग स्कॉलरशिप फॉर्म भरे हैं प्री मैट्रिक का कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you for watching video, have a good day.